नमस्कार, मैं उज्वल मिश्णा, अमीद करता हूँ आप सभी लोग घरों पे होंगे, सुरक्षित होंगे और लागडाउन का सक्ती से पालन कर रहे होंगे कल जिस तरह से हमने देखा पूरे दिन सोचल मीडिया पर महारास्ट की घटना की चर्चा होती रही किस तरह से महारास्ट में बरवरता से सादू की हत्या कर दी गई, उसके बीडियो हम सभी ने देखे दो सादू, एक ड्राइबर, जिहां ये घटना थी महारास्ट के पालघर के गर्चिंचले गाउं की ये पालघर मुंबई से लगवग 125 किलो मीटर दूर है, जो घटना सोचल मीडिया पर ये चल रही है, बाइरल हो रही है बड़ी तेजी से, ये घटना 16 प्राइल की है इस पर वीडियों में साफ दिखाई दे रहा है कि किस तरह से एक भीड, लगवग 300 लोगों की भीड होती है, दो साध्यों की पीड पीड कर उनको मार कर उनकी हत्या कर देती है, किस तरह से एक ड्राइबर भी होता है, उसकी भी इसी तरह से मार पीड कर हत्या कर दी जाती है ये आपने देखाऊगा साथ में पुलिस बल भी होता है पुलिस भी होती है लेकिन वही पुलिस उनको बचाने की बज़ाए उनको भीड के हवाले भी कर देती है वो कारण कोई भी रहा हो वो कारण रहा हो कि उस भीड को पुलिस बल समाल ना पाया हो लेकिन जो कुछ हुआ वो बापस नहीं हो सकता है बदल करके फिर से नहीं आ सकता है सादू की जिन्दगी बापस नहीं आ सकती है मरे उए लोगों को हम दुबारा बापस नहीं ला सकते हैं लेकिन हम चुप भी नहीं बैठ सकते हैं जिस तरह से पिछले कुछ दिनों से हमने देखा है कि देश में ब्रहमडों की किस तरह से हत्या कर दी जा रही है अब सादू संत भी सुरक्षित नहीं है और महरास्ट में ये वही महरास्ट है जहां वीर सिवाजी के समय महरास्ट में ब्रहमडों का आथित सत्कार बड़े शान से ब्रहमड रहते थे उसी बाला साब के समय में ब्रहमडों का भी सम्मान होता था लेकिन ऐसी क्या मुसीबत आ गई ऐसी कौन सी वो चीजें हुई जो उद्धर ठाकरी की सरकार में उनी ब्रामडों पर हत्या कर दी जाती है उनके तिरस्कार किया जा रहा है आपको बता दें यह सादू संत जा रहे थे एक महंत के अंतिम संसकार को तो इन्होंने रोड का रास सब्सक्राइब कर दिया है उनका कहिना रही है कि यह बच्चा चोरों के गिरहां के सज़से उनको ऐसा अंदेशा लगा यह वबा चल रही थी इसलिए उन्होंने उनको रोका उन्होंने उनको पीटा लेकिन इक सबाल यहां पर यह खड़ा होता है कि क्या उनको वह सेफरान नहीं था कि उनको पुलिस को फोन करके पुलिस बुलाना चाहिए और पुलिस आई भी तो पुलिस का करतब दिख्या था सवाल बहुत सारे हैं सवाल सरकार पर भी है सवाल प्रशाशन पर भी है सवाल वहां के लोगों पर भी है और सवाल एक बहुत बड़ा सवाल वहां के लोगों के साथ-साथ पूरे सिस्टम पर खड़ा हो जाता है किस तरह से आपने देखा और ये एक सब्समाज कर व्यक्ति वो वीडियो नहीं देख सकता उस वीडियो को देखने के लिए बहुत ही हिम्मत की दरूरत है और उसको देखने के बाद बोलने के लिए बहुत शाहस्ट चाहिए वो वीडियो में देख करके आया हूँ मैंने उस वीडियो को देखा और उस वीडियो को मैंने एक बार नहीं काफी बार रिपीड करके देखा है क्योंकि मुझे उसमें से कुछ तथ निकालने थे उस पेसे ऐसा देखना था कि ऐसा क्या हुआ आकर उस भीड में कि उस भीड ने इतनी बरवरता से एक भीना सुनी और सारे उस पर जुट पड़े उने से 70 साल के थे आपको तीनों के नाम बताना चाहूंगा ये जूना खाड़ा के एक महंत थे कल्प ग्रक्ष गिरी महराज जी 70 साल की लगवा गुम्र थी उनकी उनी के साथ में थे स्वामी शुशील गिरी महराज जी और उनके साथ उनका एक ड्राइवर था नीलेश तेलगड़े ये तीनों लोग एक गाड़ी से सवार होकर के जा रहे थे जब भीड रोगती है इनको ये गाड़ी से नीचे उतरते हैं उसके बाद इनकी एक सुनी रही जाती है भीड अचानक से इन पर हमलावर हो जाती है आखिर एक सवाल ये उठता है कि ऐसे लॉक्डाउन की इस्तित पुलिस वल को पता ना लग पाना उसके बाद भी पुलिस सर्फ एक्ता दुक्ता पुलीजी पहुंची है वहाँ पे और अगर पुलिस वहाँ पर यह चीज देख रही थी ये भी अमान सकते हैं कि पुलिस किस्तिती को नहीं भाब पाई तो उसको उस समय जब उसने देख लि मिनट में नहीं हुआ है कि एक दो मिनट में मार पीट करके और उन साधू की हद्का कर दी गई हो ये लगबग आदा पॉन धंटे चला है उसकी बाद भी सबसे बड़ा सवाल है कि जिस पुलिस पे भरोसा उमीद की आस और मदद की आस रहती है वो साधू बार-बार उस पुलिस के पीछे जा रहा था लेकिन पुलिस वाले भी उसको उसी जिस सहास से उसने पुलिस का पुलिस से सहायता मागी उस पुलिस के परवाह पहले की जाएगी महाँ पर लेकिन जान की परवाह उस वीडियो में साफ देखा जा सकता है किस तरह से वो पुलिस बाला भीड के हवाले उसको फिर से धकेल दे रहा है क्या यह सोची समझी शाजिस थी और शाजिस नहीं भी थी बहुत चारे लोग सोचल वीडिया प कर किसी चीश पर हाभी हो जाना यह कहीं पर नयाय संगत नहीं है दूसरी बात आ रहे हैं लोग कह रहे हैं अविव्यक्ति की आजादी जिस सम्विधान की हम अविव्यक्ति की आजादी की बात करते हैं उसी सम्विधान में आजादी के कुछ दाइरे भी हमें दिये गए है तो बहतर होगा कि पहले उन दाइरों को भी अभिविर्थी की आजादी, अपनी आजादी को निभाने से पुर्फ उन संभिधान की दाइरों को भी हम पढ़ लें एक बात और मैं कहना जाओंगा जिस तरह से सरकार की डीली डाली है उसके बाद भी तुरंट कोई एक्शन नहीं होता है जब मीडिया इस मुद्दे को चालती है, इस थानी नेता इस मुद्दे को चालते हैं उसके बाद जाकर कि उद्दब ठातरे की सरकार पुलिस प्रशाशन इस पर संग्यान लेता है उसमें भी सरकार कहती है कि हमने 110 लोगों को गिरफतार किया है ये बात सरकार कह रही है, पुलिस प्रशाशन कह रही है अब भी भी मैं जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों से बात करने के लिए मैं ये इसकी फोटेस तयार कर रहा हूँ उस समय तक पुलिस ने इस केस की प्रोफाइल जो थी वो अपडेट नहीं की है कि किन-किन धाराओं के तहए तो उन पर मुकदमा दर्ज हुआ है और क्या कुछ कारवाई आगे की है वो भी पुलिस नहीं की इतना धीला सिस्टम हो करके हम किस न्याई की बात करते हैं किस न्याई की उमीद हम इस सिस्टम से करते हैं जिस सिस्टम में निस्पक्ष हो करके काम करना जिस सिस्टम को नहीं आता है जिस सरकार पे हम भरोसा करते हैं वो सरकार इस तरह से खिलवाड करती है किस तरह से लोगों में हिम्मत आएगी ऐसा आगे फिर करने की किस तरह से जो वहाँ पे 300 की भीड़ती उसमें से 110 लोगों को पकड़ लेना क्या बस इतना ही उचित होगा क्या यही उन साध्यों के साथ न्याय होगा अकिर में आप सोच सकते हैं क्या इस्तिती रही होगी उन साध्यों की उस समय जिस समय पुलिस उनका हाथ छोड़ करके फीड के हवाले कर देती है और लोग उसको लाटी डंडे से पीट रहे होते हैं क्या कुछ अंतिन समय में वो सोच रहा होगा वहाँ पे क्या कुछ उसके दिमाग में चल रहा होगा क्या कुछ पुलिस प्रशाशन से हम उमीड करें हम सहायता करें और फिर ऐसा नहीं है ये बाते बेतर की हो रही हो ये वीडियो में साफ साफ फुटेज दिख रही है फुटेज वे लोगों के चेहरे सामने आ रहे हैं और उन चेहरों से प्रशाशन चाहे तो सक्ष से सक्ष कारवाई बहुत जल्द से जल्द की जा सकती है क्योंकि बीडियो बहुत साफ स्पस्ट तौर पर वीडियो में सारी चीज़े दिखाई दे रही है उसके बाद यह बात कही जा रही है कि जब पुलिस का एक बंदा होत जाके वो फिर उस संथ पे उस साद्यू को टारगेट करती है पुलिस वाला उठता है और चांती से चुक्चाप चला जाता है तो यहां से हमें एक सोची समझी राड़नीतिक शाजिय समझ में आ रही है जिस तरह से साद्यू संथियों के साथ हो रहा है बहुत सारे सवाल उ रहा है मैंने आज खबर आ रही थी मेरे पास कई से कि नागा साद्यों ने भी कूछ करने का आदेश दिया है लेकिन अभी नहीं तीन के बाद जब लॉक्डाउन खुल जाएगा उसके बाद बुक करेंगे आखिर क्यों इस तरह से अगर हम धीली ढवाली करेंगे सिस्टम क कमियां हमारे सामने आएंगी तो उनको सुधारनी का काम कौन करेगा उद्दव ठाकरे का जो कुछ भी अभी तक उन्होंने स्पस्टी करण दिये हैं चीजों के उस पर उनका कोई भी एक साफ स्पस्ट तौर पर चीज़े सामने नहीं आ रही है राजनीती सुरू हो गई है जो भारती जनता पार्टी अभी तक उद्दव ठाकरे बाला साब ठाकरे के समय से बहुत साल मिलकर के सरकार चलाती आई है आज मही भारती जनता पार्टी उन पर आरोप लगा रही है जिस तरह से आप देखेंगे तमाम सारे दल आ गए है राजिरी तिक भी से हो गया है मरने नहीं देना है जब तक निस्पक्ष और न्याई करवाई नहीं हो जानी है आपको इस मुद्दे को क्रमुक्ता से दिखाना है इस पर बात करनी है लोगों को भटकाना नहीं है संपरदाइक रंग नहीं चड़ाना है चीजों को निस्पक्ष हो करके सामने लोगों के र नहीं का हो तो वहां पर कोई भी रहा होगा तो पहले अपनी जान की परवाह करनी के साथ उस्ची के साथ हमें ये भी समझना होगा कि जब इतनी भीड इतनी आताताई होकर कि ये काम करती है तो हमारा वहां पे करतव्य क्या बनता है और ये मैं बात पुलिस प्रशाशन से कहना चाहरा हूं उसकी वहां पे जो सिस्टम का धीलापन दिख रहा है उसका ये संगे कि ये भीड ए साथ जान बच जाती लेकिन उनने ऐसा नहीं किया उसकी साथ ही और सारे जो तमाम सोशल मीडिया पे आप देखेंगी लोगों में किस तरह से गुस्सा आ रहा है तो मैं ये भी कहना चाहूंगा कि सादूसंद्रों का अपमान अब बिलकुल नहीं सा जाएगा क्योंकि निश अगर हमने इसको बकूबी पढ़ा हुआ है कि सादू एक हाथ में अगर सास्त्र लेकर के चलता है तो जिसरे हाथ में उसके सास्त्र भी होता है और यह हम सब फिर बाद ने हो जाएंगे हमारा पुरा हिंदु समाज यह बाद ने हो जाएगा और मैं यह देखिए सामपरदाई रंग नहीं डाल रहा हूं इस पे लेकिन जो उनके पक्षकान होंगे वो सब बाद ने हो जाएंगे कि हमें फिर एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी अपने इन समाज को बचानी के लिए क्योंकि ऐसे लोग जो समाज में एक ग्यान की धारा मुईया करा रहे हैं लोगों को बचुबी अपने ज्यान से परिचित करा रहे हैं और उनके साथ अगर इस तरह से बरवर्ता पूर्ड का रहे होंगे तो चुप तो नहीं बैठा जाएगा सामने आया जाएगा खुल करके बोला जाएगा और बिरोद किया जाएगा और मैं मेरे संग्यान में भी आया है कि जो यह एडिए थी पालमघरवारी एडिया है बहुत तेजी से इसाई धर्वांत्रड हो हैं और उसके साथ कोशिश कर जाता है जाता है कि कहीं Sow एक साजिश इंकार तो नहीं कर सकते हैं कि सी यदिurstए बात है अगर कोई यह कहता है कि यह एक अव्भाहा का था एक जूट ब कोई देरी नहीं लगती है और उस एक जूट की वज़ेसे इतनी सारा भीड इखटा हो गया वहाँ पर जिसको देखा जाए तो बड़ा ही असमंजस और धैनी इस्तिती वहाँ पर लगती है कि क्या कुछ कैसे अमानवी और हैवानियत लोग रहे होंगे वहाँ पर जिनको गेर अससे के साथ जो लोगों में एक गुस्ति का महौल विचल रहा है और लोगों में बहुत बप्रती है कि सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि प्रशाशन को सक्त करें और प्रशाशन की कम्यां हमें साफ तोर पर दिग गई यह भी दिग गया कि किस तरह से लोगडाउन का पालन हो रहा हैं किस तरह से लोग सुरक्षित हैं किस तरह से पुलिस प्रशाशन काम कर रहा हैं किस तरह से वहाँ पे जो जनता है वो काम कर रही सारी चीजे महराज की इस परश्टी करन इस एक घटना से हो गई है और अगर यह घटना मीडिया में प्रकाश में नहीं आता तो मुझे नहीं लगता है कि पुलिस प्रशाचन इस पर कोई सक्त होकर भी कारवाई करती और यह बात साशन इस तर पर पहुंचती और नहीं भी प स्थार पर साफ सीधी और नपी तुली बात करनी है अगर आपके अंदर कुछ ऐसा है कि सोचल मीडिया एक बहुत बड़ा हत्यार है बहुत बड़ी ताकत तो आपको अच्छे तरीके से करना है लेकिन किसी की भावनावे आहत ना लोगों से भी मेरी अपील है कि जिस तरह स पर आप सोशल वीडिया का यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर भाती अच्छी तरीके सो उसका यूज़ करें और साहथ दूर पर अच्छी बात करें जो सरकार का सयोग कर सकते हैं उसके जो चीजे उसकी प्रकाश में नहीं आ झाले उन्माने करते हैं